और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि और गुरुवार का दिन है। नवमी तिथि आज सुबह आठ बजकर बाईस मिनट तक रहेगी, उसके बाद दशमी तिथि लग जाएगी। आज का पूरा दिन पार करके देर रात एक बजकर उनचास मिनट तक व्यतिपात योग रहेगा। इस योग में कोई भी कार्य करने से हानि ही होती है और भारी नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। इस योग के दौरान अगर आप किसी का भला भी करना चाहेंगे तो उसका बुरा ही होगा। साथ ही आज का पूरा दिन पार करके अगली भोर आठ बज चार बजकर तेईस मिनट तक फोर ट्वेंटी थ्री ए एम हस्त नक्षत्र रहेगा। आकाशमंडल में कुल 27 नक्षत्र हैं, उन्हीं में से हस्त तेरहवां नक्षत्र है। हस्त नक्षत्र अत्यंत शुभ नक्षत्रों की श्रेणी में से एक है। इस दौरान किए गए सभी कार्यों का शुभ फल प्राप्त होता है। हस्त नक्षत्र, हस्त शब्द का अर्थ है हाथ, और इसी के अनुसार हस्त नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह हमारे हाथ की हथेली को माना जाता है, जो कि सीधे तौर पर हमारे भाग्य को दर्शाती है। हस्त नक्षत्र हमारे भाग्य को उज्जवल करने वाला है। हस्त नक्षत्र को हमारे जीवन में परिश्रम करने की क्षमता विशेषकर हाथ की कला से जोड़कर किए जाने वाले कार्यों के साथ जोड़कर देखा जाता है। हस्त नक्षत्र के स्वामी चंद्रमा हैं, अतः हस्त नक्षत्र के दौरान चंद्रदेव की उपासना की जाती है। साथ ही हस्त नक्षत्र में भगवान शंकर की भी पूजा की जाती है। इसकी राशि कन्या है और इसका संबंध रीठा के पेड़ से बताया गया है। जिन लोगों का जन्म हस्त नक्षत्र में हुआ हो, उन लोगों को आज के दिन हस्त नक्षत्र के दौरान रीठा के पेड़ या उससे बनी किसी अन्य चीज़ को किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए और न ही उसका उपयोग करना चाहिए। तो ये थी व्यतिपात योग और हस्त नक्षत्र की चर्चा। अब एक सवाल ये है, जैसे हमसे अक्सर लोग पूछते हैं, आपने बताया तो हस्त नक्षत्र बहुत अच्छा है, लेकिन आपने योग खराब बता दिया। अरे भाई, हमने नहीं बता दिया, वो तो पंचांग ने बता दिया। लेकिन एक बात बताओ, कभी होता ना आपकी टीम में कोई आदमी हंस रहा होता है और कोई रो रहा होता है, तो आपकी टीम का एटमॉस्फेयर कैसा होता है? हस्त नक्षत्र बड़ा अच्छा नक्षत्र है, लेकिन व्यतिपात योग अच्छा नहीं है। तो एक से पॉजिटिविटी मिल रही, दूसरे से नेगेटिविटी, आप बैलेंस को खुद भी समझ सकते हैं। तो इसलिए कभी भी इन चीज़ों का ये कहना कि अब आप बताइए, अब काम करें कि ना करें, जरूर और भी ज़्यादा माइन्यूट चीज़ें ऑब्जर्व करके काम करें। हम आपको माइन्यूटेस्ट चीज़ें बताते हैं, ध्यान दिया करिए। और अब बात करेंगे आज के दिन किए जाने वाले उपायों की चर्चा।
अगर आप चाहते हैं कि आपके धन की तिजोरियाँ हमेशा भरी रहें तो इसके लिए हस्त नक्षत्र में चांदी की अंगूठी बनवाकर अपने दाहिने हाथ की उंगली में धारण करें। आज के दिन ऐसा करने से आपके धन में बढ़ोतरी होगी। अगर आपको हमेशा किसी न किसी किसी न किसी प्रकार की मानसिक परेशानी बनी रहती है तो उससे बचने के लिए हस्त नक्षत्र में आप जिस कमरे में सोते हैं वहाँ पर एक मिट्टी के दिए में दो कपूर जलाइए और पूरे कमरे में उसकी धूप दिखाने के बाद एक कोने में रख दीजिए। आज के दिन ऐसा करने से आप मानसिक रूप से अच्छा फील करने लगेंगे। अगर आप कोई प्रतियोगिता परीक्षा देने जा रहे हैं तो उसमें अपनी सफलता सुनिश्चित करने के लिए हस्त नक्षत्र में रीठा के पेड़ की जड़ में जल चढ़ाइए और अपनी सफलता हासिल करने के लिए पेड़ की जड़ को छूकर प्रणाम करें। आज के दिन ऐसा करने से आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। और अगर आपका पैसा ज़रूरत से ज़्यादा खर्च होता है या आपके घर में पैसा आने के बावजूद बचत नहीं हो पाती तो इसके लिए हस्त नक्षत्र में रीठा के पेड़ के पास जाकर नमस्कार करना चाहिए और चंद्रमा के मंत्र का जप करना चाहिए। मंत्रो यथा मंत्र है ओम शांग शीं शौं सह चंद्रमसे नमः। देखिए, जितने मंत्र हम आपको बताते हैं, ओम ह्रांग ह्रीं ह्रौं स सूर्याय नमः, ओम श्रांग श्रीं शौं स चंद्रमसे नमः, ओम क्रांग क्रीं क्रौं स भौमाय नमः, ओम ब्रांग ब्रीं ब्रौं स बुधाय नमः, ओम ग्रांग ग्रीं ग्रौं सह गुरुवे नमः या सह बृहस्पतये नमः, ओम द्रांग द्रीं द्रौं स शुक्राय नमः, ओम प्रांग प्रीं प्रौं स शनैश्चराय नमः या ओम भ्रांग भ्रीं भ्रौं स राहवे नमः या ओम स्रांग श्रीं स्रौं सह केतवे नमः। जितने भी मंत्र हैं ये सब तंत्रोक्त मंत्र हैं, तंत्र में बताए गए मंत्र। तो आज आपको पढ़ना है ओम शांग शीं शौं सह चंद्रमसे नमः। आज हस्त नक्षत्र में इस मंत्र का पाँच बार जाप करने से आपके खर्चों पर कंट्रोल होगा। और अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में स्थायी रूप से सुख समृद्धि बनी रहे तो हस्त नक्षत्र में घर में श्वेत दक्षिणावर्त शंख की स्थापना करें और रोज पूजा के समय उस शंख का उपयोग करें। देखो, शंख का उपयोग दक्षिणावर्त शंख बजाया नहीं जा सकता, केवल पूजा की जा सकती है। आज के दिन ऐसा करने से आपकी सुख समृद्धि हमेशा बनी रहेगी। यदि अगर आपके परिवार के सदस्यों के बीच किसी भी बात को लेकर सामंजस्य स्थापित नहीं हो पाता तो इसके लिए हस्त नक्षत्र में रीठा का पेड़ अपने घर के बाहर लगाएँ और रोज उसकी देखभाल करें। आज के दिन ऐसा करने से आपके परिवार के बीच सामंजस्य स्थापित होने लगेगा। अगर आपको किसी भी प्रकार की आर्थिक परेशानी है, आप अपने कार्यों में बार-बार असफल हो रहे हैं, तो इसके लिए हस्त नक्षत्र में एक सफ़ेद कोरा कागज़ लीजिए और उस पर चार कपूर की टिकियाँ रखकर शाम के समय घर के बाहर जला दें। आज के दिन ऐसा करने से आपके आर्थिक कार्यों में धीरे-धीरे करके सफलता मिलने लगेगी। अगर आप विदेश जाने के इच्छुक हैं लेकिन विदेश जाने के लिए आपने जो व्यवस्था बना रखी है उसे बार-बार किसी न किसी तरह की परेशानी आ रही है, तो हस्त नक्षत्र में सफ़ेद कपड़े में चावल और थोड़ी सी मिश्री बांधकर आज बहते जल में प्रवाहित कर दें। आज के दिन आपकी इच्छा जल्द ही पूरी होगी।
अगर आपका व्यापार किसी दूसरे शहर या राज्य में है और आपको आर्थिक अधिक धन लाभ नहीं हो पा रहा है तो इसके लिए हस्त नक्षत्र में सफ़ेद सुगंधित पुष्प वाला पौधा गमले में लगाकर अपने ऑफिस में रख दें और उस गमले को अपने ऑफिस की पूर्व दिशा में रख लें। अगर आप कोई नया वाहन खरीदने की सोच रहे हैं या नया बिजनेस शुरू करने की सोच रहे हैं, हस्त नक्षत्र में कर सकते हैं, लेकिन आज व्यतिपात योग है तो ध्यान करिए कि अगर इमरजेंसी हो तभी आज शुरुआत करिए, और अगर शुरुआत करनी ही पड़ रही हो तो चांदी की कोई वस्तु लाइए या चांदी का चौकोर टुकड़ा अपने पास रखिए। ऐसा करने से आपको अपने कार्य में सफलता जरूर मिलेगी। अगर आपके निवास स्थान पर कोई वास्तु दोष है जिसकी वजह से आपको कोई परेशानी महसूस होती है किसी तरह की, तो इससे बचने के लिए हस्त नक्षत्र में शिव मंदिर जाकर शिवलिंग पर दूध चढ़ाइए और अपने घर की परेशानियों को दूर करने की प्रार्थना करिए। आज के दिन ऐसा करने से आपकी परेशानियों का हल जल्दी ही निकलेगा। अगर लाख परिश्रम के बाद भी आपके कारोबार की गति ठीक से नहीं चल रही है और आपको मन मुताबिक फायदा नहीं मिल पा रहा है, तो इसके लिए हस्त नक्षत्र में सवा किलो चावल या चांदी का दान करना चाहिए और संभव हो तो हस्त नक्षत्र के दौरान गले में सफ़ेद फूलों की माला धारण करनी चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके कारोबार की गति बढ़ने लगेगी। तो ये सारी चर्चा थी आज व्यतिपात योग और हस्त नक्षत्र के बारे में। उम्मीद है कि आप इस चर्चा का लाभ जरूर उठाएंगे।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।